आज का लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, मोटिवेशन थ्योरी के ऊपर है। मोटिवेशन मतलब होता है अभिप्रेरण। एम्प्लॉयज़ को प्रेरणा देना है कि वो अपने कार्य के प्रति निष्ठावान रहे और अच्छे से अच्छा काम करें, उसी को बोलते हैं मोटिवेशन। तो बहुत सारे इसमें विद्वान जनों ने अलग अलग थ्योरी दी है, लेकिन चार थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है जिससे क्वेश्चन आता है। अगर आप टेस्ट लगा रहे होगे तो आप देख रहे होगे ये क्वेश्चन बार बार आ रहे हैं। एक है मैस्लो की नीड हायरार्की थ्योरी। तो क्वेश्चन आएगा कि नीड हायरार्की थ्योरी किसने दी? तो मैस्लो ने दी। किसने दी? मैस्लो ने। फिर हर्ज़बर्ग की है motivation hygiene theory. Motivation hygiene theory किसकी है? हर्ज़बर्ग की। हर्ज़बर्ग की कौन सी थ्योरी है? Motivation hygiene theory. चलिए फिर नीचे देखिए थ्योरी एक्स और वाई, ये किसने दिया है? मैकग्रेगोर ने दिया। किसने? मैकग्रेगोर। और थ्योरी जेड आउची। तो ये चारों नाम आपको याद होना चाहिए, मैस्लो, हर्ज़बर्ग, आउची और मैकग्रेगोर। अब चलिए समझ लेते हैं चारों थ्योरी कौन कौन सा थ्योरी है। तो पहला है Maslow need hierarchy theory. Hierarchy बनी हुई है, देखिए नीड, नीड मतलब क्या होता है? ज़रूरत। कहता है कि एम्प्लॉय की क्या ज़रूरत है, उसकी एक हायरार्की बनी हुई है, एक पिरामिड बना हुआ है। <coughs> सबसे पहले एम्प्लॉय को क्या चाहिए? फिजियोलॉजिकल नीड है, रोटी कपड़ा मकान की ज़रूरत है उसको। तो किसी भी कंपनी को पहले बेसिक नीड जो है, जिसमें रोटी कपड़ा मकान होता है और सुरक्षा होता है कि नौकरी हमारी ना जाए और जहाँ हम काम कर रहे हैं वहाँ कोई हमला ना हो, भूकंप ना आए, अर्थक्वेक ना हो, आग ना लगे, मतलब सेफ्टी और फिजियोलॉजिकल नीड पूरी हो। बेसिक नीड के बाद आता है साइकोलॉजिकल नीड। इसमें क्या क्या आता है? इसमें आता है कि जहाँ भी हम काम कर रहे हैं वहाँ के जो कलीग है वहाँ का वातावरण अच्छा हो, एक दूसरे को फ्रेंड समझें, ऐसा ना हो कि रोज़ लड़ाई हो रही, कानाफूसी हो रही। तो बिलोंगिंगनेस, वहाँ से आप बिलोंग करने का महसूस करें, अपनत्व तो महसूस करें। और लव नीड, लव नीड मतलब आसपास जो वातावरण है एक दूसरे से वो बढ़िया रहे, लव नीड उसे बोलते हैं, फ्रेंडशिप रहे। और स्टीम नीड, आप अगर अच्छा काम करते हो तो उसको रिकॉग्निशन मिले, आपका बॉस ताली बजाए, टीम वर्कर ताली बजाए, ये सब क्या होता है? स्टीम नीड। जब आपका मानसिक नीड भी पूरा हो गया, शारीरिक नीड भी पूरा हो गया, तब क्या आता है? सेल्फ फुलफिलमेंट नीड, पिरामिड में सबसे टॉप पे। ये नीड क्या होता है? अब आप अपने से कुछ चाहते हो, आप ज़्यादा जिम्मेदारी उठाना चाहते हो, आप अपनी स्किल को बहुत डेवलप करके बहुत ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हो, बहुत ज़्यादा ग्रोथ करना चाहते हो। हो सकता है इस कंपनी में मिले ना मिले तो आप ट्रांसफ़र भी ले सकते हो, शिफ्ट भी कर सकते हो, या कंपनी को बोलोगे कि हमारा प्रमोशन करो और अच्छी जिम्मेदारी दो, मुझे और पैसा कमाना है, मुझे और ग्रोथ करनी है। ये होता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो मित्रों इससे क्वेश्चन बनता है। तो आप तीनों नीड जाने रहिए, बेसिक नीड क्या होता है, साइकोलॉजिकल नीड क्या होता है और सेल्फ फुलफिलमेंट नीड। किसने दिया था ये थ्योरी? मैस्लो ने। मैस्लो ने दिया था नीड हायरार्की थ्योरी। इसके बाद है हर्ज़बर्ग का टू फैक्टर थ्योरी। हर्ज़बर्ग ने टू फैक्टर थ्योरी दिया, उसमें दो फैक्टर हैं, कौन कौन से? एक है मोटिवेटर्स, दूसरा है हाइजीन। लगभग लगभग मैस्लो की थ्योरी की तरह ही है। मैस्लो में जो बेसिक नीड थी और साइकोलॉजिकल नीड थी, उसी को हर्ज़बर्ग ने हाइजीन बोल दिया है। क्या बोल दिया है कि हाइजीन है। तो हाइजीन वाली नीड कम से कम पूरी होनी चाहिए, नहीं तो एम्प्लॉय में क्या आ जाएगा, असंतोष का भाव आएगा। तो क्या क्या है वो, सैलरी है, सुपरविजन है, काम ना बने तो कोई सुपरवाइज करे, वर्किंग कंडीशन है, कंपनी की पॉलिसी ठीक ठाक हो, ये सारी चीज़ें जो लिखी हुई है ये हाइजीन में आता है। क्वेश्चन आ जाएगा, ऑप्शन दे देगा कि इनमें से कौन सी हाइजीन है, तो आपको टिक करना पड़ेगा। तो ये आपको याद होना चाहिए, स्टेटस है, सिक्योरिटी है, वर्किंग कंडीशन, ये पूरा टेबल याद होना चाहिए। अब देखिए मोटिवेटर्स, मोटिवेटर्स क्या है। देखिए मोटिवेटर्स वो चीज़ है जो मैस्लो ने दिया था ना ऊपर थ्योरी, जिसमें साइकोलॉजिकल नीड और सेल्फ फुलफिलमेंट नीड की बात की थी, वही इसने मोटिवेटर बोल दिया। साइकोलॉजिकल और सेल्फ फुलफिलमेंट किस में आ गया, मोटिवेटर्स में आ गया। इसमें क्या क्या है, इसमें अचीवमेंट आपका, रिकॉग्निशन है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अपॉर्चुनिटी है, ये सारी चीज़ें किस में आती हैं, मोटिवेटर्स में आती है। ये भी आपको याद करना है। आगे देखिए थ्योरी एक्स और वाई किसने दिया था, देखिए मैकग्रेगोर ने दिया था, नाम भी इंपॉर्टेंट है। मैकग्रेगोर ने थ्योरी एक्स और वाई दिया था। मैकग्रेगोर ने एम्प्लॉय को दो वर्गों में बांटा। कुछ एम्प्लॉय जो है कामचोर होते हैं, उनको लीडरशिप की हमेशा ज़रूरत पड़ती है, वो थ्योरी एक्स में आते हैं। अब कुछ एम्प्लॉय ऐसे होते हैं उनको काम पसंद है, वो खुद ही अपने आप को लीड करते हैं, वो थ्योरी वाई में आते हैं। मतलब थ्योरी एक्स के जो होते हैं एम्प्लॉय वो अच्छे नहीं होते, थ्योरी वाई के अच्छे होते हैं, मैकग्रेगोर ने बोला। अगला आता है थ्योरी जेड, जो विलियम आउची ने दिया था। विलियम आउची ने थ्योरी जेड दिया, जापान से सीख के आए थे, मैनेजमेंट गुरु हैं। उन्होंने कहा कि अगर कोई कंपनी एम्प्लॉय की पूरी नीड फुलफिल कर दे, घर की भी, स्कूल की भी, अस्पताल की भी, सारी नीड पूरी कर दे, तो वो एम्प्लॉय जीवन भर उसी कंपनी में लॉयल रहेगा, काम करेगा। जापान में ऐसा ही होता है, लगभग लगभग जो एम्प्लॉय कोई कंपनी ज्वाइन करता है तो उसी से रिटायर होता है। तो ये होता है थ्योरी जेड, आउची ने दिया था। मित्रों इसको दो बार सुनिएगा। धन्यवाद।